C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। अध्याय 6, निर्भरता एक दूसरे पर। पृष्ठ संख्या 72। इस पृष्ठ पर 10 चित्र हैं। ये चित्र हैं गौरैया, गुड़हल, पतंगा, बिल्ली, घोंघा, बकरी, टिड्डा, चमेली का पौधा, गुलाब और दो बच्चों का। पृष्ठ 73। चर्चा कीजिए। क्या चित्र में मौजूद कोई भी पक्षी, पशु, कीट और पौधे आपके साथ आपके घर में रहते हैं? क्या आप और आपका परिवार इनका ध्यान रखते हैं? पता लगाइए। क्या आप कुछ और भी पशु, पक्षी और कीटों के बारे में जानते हैं जो यहाँ दिए गए चित्र में नहीं हैं? यहाँ पर एक तालिका है। इस तालिका के दो भाग हैं। पहले में लिखा है पशु, पक्षी या कीट का नाम, बंदर, वो स्थान जहाँ आपने इन्हें देखा है, पेड़। अब आप इसी तरह से तालिका के अन्य खानों को स्वयं भरें। कुछ पौधों और जानवरों को हम अपने घर में लाते हैं, जबकि कुछ अपने आप ही आ जाते हैं। कभी-कभी हम उन्हें अपने घर में प्रसन्नतापूर्वक रहने देते हैं, लेकिन कभी-कभी हम उन्हें अपने घरों में पसंद नहीं करते। अपने परिवार में बड़ों से बातचीत कीजिए कि जब वो छोटे थे तो उन्होंने कौन से पौधों और जानवरों को अपने घर में रखा था। इन पौधों और जानवरों के बारे में उनसे कुछ बातें बताने के लिए कहिए। शिक्षक संकेत, सभी बच्चों से ये जानकारियां एकत्र करके एक सूची बनाएं। इस सूची का सार तैयार करें और बच्चों को इस विषय में बातचीत करने के लिए प्रेरित करें। पृष्ठ संख्या 74। चर्चा कीजिए। दो दो की जोड़ी में चर्चा कीजिए। वो कौन-कौन से पशु पक्षी और कीट हैं जो बिना बुलाए आपके घर में चले आते हैं? आपको क्या लगता है कि वो आपके घर में क्यों आते होंगे? अपने घर में उनकी उपस्थिति से आपको कैसा लगता है? आप उनमें से किसको पसंद करते हैं? यदि आप उन्हें पसंद नहीं करते तो आप क्या करते हैं? हम अपने घरों में भोजन, पानी और रहने का स्थान देकर कुछ पशु पक्षियों और पौधों का ध्यान रखते हैं। इस पृष्ठ के निचले हिस्से में एक चित्र है जिसमें एक घर है, कुछ पशु पक्षी और जानवर हैं। यहाँ पर एक लड़का गाय को कुछ खिला रहा है, लड़की कुत्ते को प्यार कर रही है और कुछ पक्षी दाना चुग रहे हैं और पानी पी रहे हैं। उनके पास एक बिल्ली खड़ी है।
शिक्षक संकेत, बच्चों से इस बात पर ज़ोर दें कि जानवरों से डर लगने या उन्हें पसंद ना करने पर भी हमें उन्हें मारना नहीं है। आमतौर पर जानवर हमें तब तक नुकसान नहीं पहुंचाते जब तक कि वो हमसे खतरा महसूस नहीं करते। पृष्ठ संख्या पचहत्तर। इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें पेड़ पर बैठे कुछ जानवर हैं और पेड़ के नीचे एक लड़का एक आदमी के साथ बैठा है। आम का पेड़। एक दिन की बात है, एक छोटा लड़का शंभू अपने पिता के साथ जंगल से जा रहा था। चलते चलते वो आम के एक विशाल पेड़ की छाया में बैठ गए। आम का ये पेड़ पक्षियों, गिलहरियों, बंदरों और बहुत से जीवों का घर था। शंभू ने देखा कि एक बंदर आम खाकर उसकी गुठली फेंक रहा था। उसने ये बात अपने पिता को बताई। पिता ने कहा, शंभू, क्या तुम जानते हो कि इस गुठली से एक नया पौधा उगेगा? इस तरह से पशु पक्षी और पेड़ पौधे एक दूसरे की सहायता करते हैं। पृष्ठ संख्या छिहत्तर। तभी पेड़ से एक आम गिरा और शंभू उसे उठाने के लिए दौड़ा। उसने कहा, देखिए, मुझे भी एक आम मिला। शंभू के पिता ने बताया, हमें पौधों से केवल फल ही नहीं बल्कि सब्जियाँ और बहुत सी अन्य वस्तुएँ भी मिलती हैं। अरे हाँ, मुझे अब याद आया, आपने मुझे पहले भी बताया था, हमें दवाइयाँ, वस्त्रों के लिए रेशे और घर बनाने के लिए लकड़ियाँ भी पेड़ पौधों से ही मिलती हैं। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है जिसमें बीच में लिखा है पेड़ पौधों के उपयोग और उसके आसपास अन्य चित्र हैं। ये चित्र हैं पशु पक्षियों के लिए आश्रय या आवास, छाया, लकड़ी, वस्त्रों के लिए रेशे, ताजी हवा, फल और दवाएँ। हमें पेड़ पौधों से जो चीजें मिलती हैं ये चित्र उनके हैं। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। चर्चा कीजिए, हम पेड़ पौधों और पशु पक्षियों पर किस तरह निर्भर हैं? पेड़ पौधे किस तरह से पशु पक्षियों की सहायता करते हैं? पशु पक्षी किस तरह से पौधों की सहायता करते हैं? आप अपने आसपास के स्थानों पर पेड़ पौधों और पशु पक्षियों का ध्यान कैसे रखते हैं? पशु पक्षी और पेड़ पौधे हम पर किस तरह निर्भर हैं? क्या आप जानते हैं? हजारों ऐसे पेड़ हैं जो अनजाने में ही गिलहरियों द्वारा लगाए गए हैं। दरअसल गिलहरियाँ अपने भोजन के लिए बीज, मेवे आदि जमीन में दबा कर रखती हैं। बाद में वो भूल जाती हैं कि इन्हें कहाँ छिपा कर रखा था। इस तरह बहुत से पशु पक्षी और पेड़ पौधे विभिन्न तरीकों से प्रकृति में सामंजस्य बनाकर रखते हैं।
हमें एक दूसरे की ज़रूरत है। हम जिस तरह से पेड़ पौधों और पशु पक्षियों को सुरक्षा, भोजन और रहने के लिए स्थान देते हैं, उसी तरह हम उनसे बहुत कुछ लेते भी हैं। उदाहरण के लिए गाय, भैंस और बकरियों से हमें दूध और उनका प्यारा साथ मिलता है। हम इन पशु पक्षियों का सम्मान करते हैं और उनके साथ दया, देखभाल और करुणा भरा व्यवहार करते हैं। पशु पक्षी और पेड़ पौधे भोजन एवं आवास के लिए एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। पशु पक्षी बीजों को एक जगह से दूसरी जगह बिखेरने में पेड़ पौधों की सहायता करते हैं। वो अपनी विष्ठा से भूमि को उपजाऊ बनाते हैं। इससे पौधों को दूर दूर तक यहाँ वहाँ उगने और पनपने में सहायता मिलती है। हम भी भोजन, आवास, वस्त्र और साथ पाने के लिए पशु पक्षियों और पौधों पर निर्भर रहते हैं। शिक्षक संकेत। सभी विचार बिंदुओं को समेकित करते हुए सरल शब्दों में उनका सार प्रस्तुत कीजिए। पृष्ठ संख्या अठहत्तर। गतिविधि एक। किसी पशु पक्षी के बारे में जानना। अपने आस पास के पशु पक्षियों को ध्यान से देखिए। इनमें से किसी एक पशु जैसे बकरी, गाय, कुत्ता, बिल्ली या किसी पक्षी जैसे कौवा, कबूतर, गौरैया, तोता या बत्तख को चुनिए, जिन्हें आप प्रायः देखते हैं। जब भी अवसर मिले, इन्हें बहुत ही ध्यान से देखिए। आप इनके लिए किसी कटोरे में पानी और अनाज के दाने भी रख सकते हैं। लिखिए, किसी पशु या पक्षी का संक्षिप्त विवरण लिखिए। आपने जिस पशु या पक्षी का चयन किया है, उसका नाम और उसके बारे में लिखिए। आपने सबसे पहली बार उसे कब और कहाँ देखा था? क्या ये अकेला था या अपने मित्रों के साथ था? इसके चलने फिरने, उड़ने आदि के बारे में लिखिए। ये कैसी आवाज़ें निकालता है? क्या आपने इसे खाते हुए, सोते हुए, अपने मित्रों से बातें करते या कभी-कभार झगड़ते हुए देखा है? क्या इसने कभी कुछ ऐसा किया है जिसे देखकर आप आश्चर्यचकित रह गए हों या फिर बहुत हंसे हों? कक्षा में अपने सहपाठियों के साथ ये अनुभव साझा कीजिए। पृष्ठ संख्या उनासी। गतिविधि दो, हमेशा व्यस्त चतुर चींटियाँ। आप ये गतिविधि अपने मित्र पौधे के पास, अपनी कक्षा में या अपने घर में कर सकते हैं। अपनी रसोई से यहाँ दी गई तीन तरह की खाने की वस्तुएँ बहुत कम मात्रा में लेकर आइए। कुछ मीठा जैसे चीनी या गुड़, कुछ तला हुआ जैसे पापड़ या मुरक्कू, कुछ उबला या पका हुआ जैसे डबल रोटी यानी ब्रेड, चपाती, इडली, चावल या रागी।
इन तीनों तरह की खाने की वस्तुओं को खुले स्थान पर एक एक फुट की दूरी बनाते हुए सीधी रेखा में रखिए। अनुमान लगाइए, इन्हें खाने कौन आएगा? वस्तुओं में उनका प्रिय भोजन क्या होगा? क्या चींटियाँ खाने की इन वस्तुओं के पास आएँगी? वो कहाँ से आएँगी? क्या सभी चींटियाँ दिखने में एक जैसी होंगी? खाने की किस वस्तु के पास वो सबसे पहले जाएँगी? कुल कितनी चींटियाँ खाने के लिए आएँगी? खाने की इन वस्तुओं का वो क्या करेंगी? अपने मित्र पेड़ से मिलना। जब कभी आप बहुत उदास या परेशान हो या आपको गुस्सा आ रहा हो तो आप अपने मित्र पेड़ के पास जा सकते हैं और उसे बता सकते हैं कि इस समय आप कैसा महसूस कर रहे हैं। शिक्षक संकेत, छोटे बच्चों को पेड़ों के साथ मित्रता करने के लिए प्रोत्साहित करें। ये दूसरों के प्रति संवेदनशीलता उत्पन्न करने का बहुत ही सशक्त और प्रभावशाली तरीका है। शांत और अपने में रहने वाले अंतर्मुखी बच्चों के लिए ये गतिविधि अपनी भावनाएँ साझा करने में बहुत सहायक है। इस पृष्ठ के दाईं तरफ़ एक चित्र है, जिसमें कुछ पक्षी दाना चुग रहे हैं। एक कुत्ता खड़ा है और साथ ही एक लड़का और लड़की उन्हें देख रहे हैं। पृष्ठ संख्या 80। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक पेड़ है। उस पेड़ के तने को लड़की और लड़के ने पकड़ रखा है। आप अपने मित्र पेड़ के साथ अपनी खुशियाँ भी साझा कर सकते हैं। अपने मित्र पेड़ के साथ अपनी भावनाएँ साझा करके आपको कैसा लगा? पेड़ों को हमारी देखभाल और सहायता की आवश्यकता होती है और पशु पक्षियों को भी। हम सब एक दूसरे की सहायता कर सकते हैं। गतिविधि तीन। अनुमान लगाइए मैं कौन हूँ। दो दो जोड़े में बैठिए। जोड़े में से कोई एक किसी पशु, पक्षी, कीट या पेड़ का नाम सोचेगा और अपने साथी के कान में वो नाम फुसफुसाकर धीमे से कहेगा। ध्यान रहे कि आपको ज़ोर से नहीं बोलना है। अब आपके साथी को शेष सहपाठियों के सामने उस पशु, पक्षी, कीट या पेड़ की तरह अभिनय करना होगा। इस अभिनय को देखकर बाकी बच्चे अनुमान लगाएँगे कि किसका अभिनय किया जा रहा है। इसके बाद आप जोड़े के अपने दूसरे साथी से भूमिकाएँ बदल सकते हैं। उदाहरण के लिए, गोपा के मित्र अली ने उसके कान में फुसफुसाकर मेंढक कहा। आप सोचकर बताइए कि गोपा ने क्या किया होगा। सुखिया के मित्र सूर्य ने उसके कान में फुसफुसाकर पीपल का पेड़ कहा। आप सोचकर बताइए कि सुखिया ने किस तरह से पीपल के पेड़ का अभिनय किया होगा। पृष्ठ संख्या इक्यासी। आइए मंथन करें।
क, चर्चा कीजिए। एक, हम पेड़ पौधों तथा पशु पक्षियों पर किस तरह से निर्भर हैं? दो, हमें अपने परिवेश में मौजूद पेड़ पौधों व पशु पक्षियों की देखभाल किस प्रकार से करनी चाहिए? तीन, पेड़ पौधे और पशु पक्षी हम पर किस तरह निर्भर हैं? ख, लिखिए। एक, यहाँ दिए गए रिक्त स्थानों में पेड़ पौधों, पशु पक्षियों या कीटों के नाम लिखिए। एक, मुझे रिक्त स्थान को देखना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि रिक्त स्थान। दो, रिक्त स्थान से मिलकर मुझे बहुत हँसी आती है, क्योंकि रिक्त स्थान। तीन, मेरे मित्र को रिक्त स्थान पसंद है क्योंकि रिक्त स्थान। चार, मैं रिक्त स्थान का ध्यान रखना चाहूँगी या चाहूँगा क्योंकि रिक्त स्थान। दो, एक, आपने जिन पशु पक्षियों, पेड़ पौधों और कीटों की सूची बनाई है, उनमें से कौन आपको सबसे प्रिय है? रिक्त स्थान। दो, आप उसे क्यों पसंद करते हैं? रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या बयासी। तीन, सबसे छोटे से लेकर सबसे बड़े तक जिन पशु पक्षियों और कीटों को आपने देखा या जाना है, उनके बारे में लिखिए। रिक्त स्थान। ग, चित्र बनाइए। एक, उन पशुओं, पक्षियों और कीटों के नाम लिखिए और चित्र बनाइए जिनके एक, दो पैर होते हैं, दो, चार पैर होते हैं, तीन, छह पैर होते हैं और चार, आठ पैर होते हैं। अब आप यहाँ दिए गए रिक्त स्थान में उनके चित्र बनाइए और साथ ही उनके नाम भी लिखिए। पृष्ठ संख्या तिरासी। ये कहानी तमिलनाडु के वलपराई नामक एक बहुत ही छोटे से नगर की है। पूरे वर्ष वलपराई के सभी स्कूलों में बच्चे और शिक्षक नगर में आने वाले पक्षियों की तलाश करते हैं और उनके आंकड़े जुटाते हैं। वो वर्षा ऋतु के तुरंत बाद सर्दियों के महीनों में इन पक्षियों के विशेष स्वागत की तैयारी करते हैं। इन पक्षियों का नाम है ग्रे वागटेल। स्थानीय भाषा में इन पक्षियों को सामान्यतः वालट्टी कुरुवी कहते हैं। शीत ऋतु में ये ग्रे वागटेल पर्वतीय क्षेत्रों से भारत के गर्म प्रदेशों में आती हैं और कुछ महीनों के लिए यहीं रुकती हैं। वलपराई में जब पहली ग्रे वागटेल पहुँचती है तो बच्चे व शिक्षक इन पक्षियों के स्वागत में बड़े-बड़े पोस्टर लगाकर उनके आगमन का उत्सव मनाते हैं और एक दूसरे को मिठाई बांटते हैं।
क्या आप जानते हैं कि इन पक्षियों को वाकटेल क्यों कहा जाता है? पता लगाइए। आप इस कहानी को क्या शीर्षक देना चाहेंगे? इस पृष्ठ पर एक लड़की का चित्र है, जिसके हाथ में ग्रे वाकटेल का एक पोस्टर है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा, ध्वनियांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग सुरेंद्र कुमार, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.